नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़ Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की ब्रेकिंग न्यूज़।
Jabalpur में गन कैरिज फैक्ट्री के रिटायर्ड कर्मचारी की तार से गला घोंटकर हत्या। शारदा नगर कंचनपुर में दिन दहाड़े वारदात, घर में अकेले थे बुजुर्ग। अधारताल पुलिस ने शुरू की पड़ताल। Jabalpur में 65 वर्षीय जीसीएफ के रिटायर्ड वृद्ध की हत्या कर दी गई। उनकी हत्या मोबाइल चार्जर के तार से की गई प्रतीत हो रही है। बिस्तर पर ही ये चार्जर वाला तार भी मिला है। अविवाहित बुजुर्ग की देखभाल उसकी छोटी बहन करती थी। सप्ताह में दो दिन वह पति के घर तो पांच दिन भाई के घर रहती थी। हत्यारे ने घर में रखा कोई भी कीमती सामान नहीं छुआ है, सिर्फ दो मोबाइल गायब हैं। अब पुलिस इन दो गायब मोबाइल से इस हत्या के तार जोड़ने में जुटी है। अधारताल पुलिस के मुताबिक गन कैरिज फैक्ट्री से रिटायर्ड रामदास कठेरिया शारदा नगर न्यू कंचनपुर में रहते थे। अविवाहित होने के चलते छोटी बहन दीक्षितपुरा निवासी रश्मि नामदेव उनकी देखभाल करती थी। रश्मि के साथ ही उनकी बीकॉम कर रही बेटी और 8वीं में पढ़ रहा बेटा भी रहते हैं। सप्ताह में पाँच दिन रश्मि भाई के यहाँ तो दो दिन वह ससुराल में पति अनुराग नामदेव के घर रहती थी। बीते शनिवार 11 जुलाई को रश्मि दोनों बच्चों को लेकर दीक्षितपुरा चली गई थी। रश्मि बच्चों के साथ सोमवार की शाम पाँच बजे के लगभग भाई के घर पहुंची। बाहर का दरवाजा खुला था, जबकि रामदास कठेरिया कभी बाहर वाले दरवाजे में की जाली नहीं खोलते थे। अंदर बिस्तर पर वह शांत पड़े थे। कई बार आवाज़ देने के बाद भी वह कुछ नहीं बोले। इसके बाद रश्मि ने पति अनुराग को बुलाया। पति ने मुंह से सांस देने की कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं हुआ। इसके बाद 108 एम्बुलेंस को बुलाकर रांझी अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टर ने जांच के बाद मृत घोषित कर दिया। वारदात की खबर पाकर मौके पर एसपी सिद्धार्थ बहुगुणा और एफएसएल की टीम पहुंची थी। एसपी बहुगुणा के मुताबिक प्रारंभिक जांच में प्रकरण मर्डर का प्रतीत हो रहा है। शॉर्ट पीएम रिपोर्ट का इंतजार है। घर से दो मोबाइल के अलावा कुछ भी गायब नहीं है। ऐसे में प्रतीत हो रहा है कि मोबाइल में कुछ सीक्रेट रहा होगा जो कातिल सामने नहीं आने देना चाह रहा होगा। जांच जारी है, जो भी सच होगा सामने आ जाएगा।
आप देख रहे थे ब्रेकिंग न्यूज़। हमारी ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना न भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।